नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल the Autring पे। आज हम बात करेंगे सिंगापुर के नानयांग टेक्नोलॉजिकल यूनिवर्सिटी में खोजे गए एक नई टेक्नोलॉजी के बारे में, जो कि फलों की भूसी को जीवाणुरोधी जेल पट्टियों यानी कि antibacterial bandages में बदल सकती है। तो आइए शुरू करते हैं। सिंगापुर में नानयांग टेक्नोलॉजी यूनिवर्सिटी एनटीयू के वैज्ञानिक बेकार पड़े ड्यूरियन भूसी को जीवाणुरोधी जेल पट्टियों में बदलकर भोजन की बर्बादी से निपट रहे हैं। फल की भूसी से cellulose पाउडर निकालने और फ्रीज सूखे होने के बाद निकालने का कोर्स, फिर इसे glycerol के ये संयोजन आरामदायक hydrogel में बदल जाता है, जिसे बाद में bandage strips में बदल दिया जाता है। भोजन विज्ञान और विशेषज्ञता कार्यक्रम के निर्देशक प्रोफेसर विलियम शेन ने कहा, सिंगापुर में हम एक वर्ष में लगभग 12 मिलियन durian का उपयोग करते हैं। इसलिए मांस के अलावा हम भूसी और बीजों के बारे में बहुत कुछ नहीं कर सकते और इससे पर्यावरण प्रदूषित होता है। Nanyang technological university NTU के खाद्य विज्ञान और प्रौद्योगिकी कार्यक्रम के निर्देशक विलियम शेन के पास durian भूसी है, जबकि एनटीयू में research fellow doctor Tracy Kui के पास सिंगापुर में 16 सितंबर 2021 को durian husk पोस्ट बनी hydrogel शीट है। फलों की भूसी जो durian की संरचना के आधे से अधिक का निर्माण करती है, इसको अक्सर फेंक दिया जाता है और भस्म किया जाता है, जिससे पर्यावरण की बर्बादी होती है। शेन ने कहा कि विशेषज्ञता अन्य खाद्य अपशिष्टों को भी बदल सकती है, जैसे सोयाबीन और खर्च किए गए अनाज, hydrogel में देश के भोजन की बर्बादी को सीमित करने के लिए। पारंपरिक पट्टियों की तुलना में ऑर्गेनो hydrogel पट्टियाँ अतिरिक्त रूप से घाव क्षेत्र को ठंडा और नम रखने की स्थिति में होती है, जो उपचार की गति में मदद कर सकती है।
शोधकर्ताओं का कहना है कि रोगाणुरोधी पट्टियों के लिए अपशिष्ट आपूर्ति और खमीर का उपयोग मानक पट्टियों के निर्माण की तुलना में कम खर्चीला है, जिनके रोगाणुरोधी गुण। एक ड्यूरियन थोक विक्रेता टैन एंग शुआन ने कहा कि वो ड्यूरियन सीज़न के दौरान एक दिन में कम से कम 30 क्रेट ड्यूरियन के माध्यम से जाते हैं, जितना कि एक हज़ार। उन्होंने कहा कि फलों के घटकों का उपयोग करने के लिए तैयार होने के कारण, जिन्हें आमतौर पर त्याग दिया जा सकता है, एक नवाचार था जो इसे अधिक टिकाऊ बना सकता है। 2000 अमेरिकियों के साक्षात्कार के बाद सर्वेक्षण ने अनुमान लगाया कि खराब और अनुपयोगी उपज को फेंक कर औसतन अमेरिकी हर हफ्ते 10 डॉलर मूल्य के फल बर्बाद करते हैं। यह संभावित रूप से हर साल 520 डॉलर मूल्य का फल है। तो हम देख सकते हैं कि दुनिया भर में अनुपयोगी और ख़राब फल बहुत ज़्यादा बर्बाद होते हैं, जिन्हें भस्म करना पड़ता है और ये भारी मात्रा में प्रदूषण फैलाते हैं। ऐसे में इन फलों के बेकार भूसी से कुछ टिकाऊ बनाना वाकई में प्रकृति को स्वच्छ रखने की तरफ एक बड़ा कदम है। उम्मीद है आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। Do not forget to like, share and comment on the video. Also, do not forget to subscribe to our channel.